जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए जो आपका अभी जो पीजीटी का पेपर हुआ है, आपका ये जो पेपर है इसकी Answer key लेकर आए हैं। और आपके लिए यहाँ पर हम बता दें कि जो पीजीटी का आपका जो पेपर हुआ है, कठिन, ज़्यादा कठिन आपका पेपर नहीं आया है। टीजीटी का पेपर आपका जो है थोड़ी सा कठिन आया था, लेकिन पीजीटी का जो पेपर है आज का जो अपना आज हुआ है वह अच्छा पेपर आया है आपका। तो यहाँ पर देखते हैं आपके लिए हम बता दें इसकी Answer key. तो देखिए यहाँ पर हिंदी में देखिए आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि भक्ति काल के किस कवि ने बरवैया बरवई नामिका भेद लिखा है। तो वह कौन से वह कवि थे जिन्होंने यह लिखा है? तो आपका सही आंसर था यहाँ पर रहीम, यानी कि विकल्प नंबर जो एक था वह आपका यहाँ पर सही आंसर था, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो पूछा था आपसे कि उत्तर रामचरित का प्रधान रस है। तो उत्तर रामचरित है, देखिए एक क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, उत्तर रामचरित का प्रधान रस पूछा था इसमें, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर था यहाँ पर। आप लोग भी बताते जाएं कि आपने जो है यहाँ पर कौन सा विकल्प यहाँ पर चयन किया था आपने एग्जाम में। तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका करुण, यहाँ पर राइट आंसर है, करुण रस प्रधान रस माना जाता है उत्तर रामचरित का। तो विकल्प नंबर बी आपका बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उर्दू आगत शब्द है, उर्दू आगत शब्द है, बताइए क्या था इसका आंसर, आपने क्या लगाया इसका? उर्दू आगत शब्द है फारसी, अरबी या पश्तो या तुर्की का। तो क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का राइट आंसर था आपका यहाँ पर जो सही आंसर था वह आपका राइट आंसर था विकल्प नंबर डी, यानी कि आपका तुर्की राइट आंसर था, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, तुर्की जिन्होंने लगाया उनका सही आंसर है, बिल्कुल सही। यहाँ पर पूछा था आपसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन था कि एक में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। अब आपके लिए यहाँ पर बताना था, ये आपके चार विकल्प दिए थे, ये आपके चार विकल्प यहाँ पर दिए थे, इनमें से आपको बताना था कि किस में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, कुन कुना में, कुदरत में, कुणन में या कुडंग में। तो आपका यहाँ पर सही आंसर था जो क्वेश्चन नंबर चार का, वह विकल्प नंबर यहाँ पर क्या था right answer, D right answer था, कुडंग आपका बिल्कुल सही राइट आंसर था, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन नंबर पांच में कि निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार ग्रंथ नहीं है। देखिए अलंकार ग्रंथ नहीं पूछा है आपसे, नहीं पूछा है कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पांच है, आपने क्या लगाया था इसका सही आंसर बताइए, कौन सा अलंकार ग्रंथ नहीं है। तो देखिए भाषा भूषण ये है अलंकार ग्रंथ, शिवराज भूषण, ललित ललाम ये है, लेकिन आपका जो अंग दर्पण विकल्प नंबर जो डी है वह आपका सही आंसर था, यानी कि आपका अंग दर्पण राइट आंसर था, ये अलंकार ग्रंथ नहीं है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा था आपसे कि यथाशक्ति में कौन सा समास है। क्वेश्चन नंबर छह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा आपने, इसका क्या आंसर लगाया था बताइए। यथाशक्ति में समास आपने कौन सा लगाया था, अव्ययीभाव, बहुव्रीहि, द्वंद्व या तत्पुरुष।
तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर। क्या है सही आंसर? अव्ययी भाव आपका, यानी कि विकल्प नंबर एक जो है वह आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आपसे पूछा गया था क्वेश्चन नंबर सात कि हिंदी के मार्क्सवादी समीक्षक माने जाते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सल क्वेश्चन है। बताइए क्या है इसका सही आंसर? आपने क्या लगाया था? हिंदी के मार्क्सवादी समीक्षक में लगाया था रामचंद्र शुक्ल या डॉक्टर नगेंद्र या फिर डॉक्टर राम नामवर सिंह या नंद दुलारे वाजपेयी। तो आपने यहाँ पर जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। मार्क्सवादी समीक्षक पूछा हिंदी के मार्क्सवादी समीक्षक, तो डॉक्टर नामवर सिंह विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है कि निस्सहाय हिंदू उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, लज्जाराम शर्मा या राधा कृष्ण दास। क्या लगाया था आपने इसमें सही आंसर? निस्सहाय हिंदू उपन्यास के लेखक में आपको यहाँ पर बताना था, तो इसके लेखक कौन है? निस्सहाय हिंदू उपन्यास है ये, और इसके लेखक माने जाते हैं कौन? लज्जाराम शर्मा, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर था। बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ है, एक वाक्य शुद्ध है और आपके लिए यहाँ पर बताना था कि शुद्ध वाक्य यहाँ पर कौन सा है, बताइए। देखिए यहाँ पर शुद्ध वाक्य आपसे पूछा है और आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। क्या है राइट आंसर? आपका सही आंसर है कि अनसुईया, अनसुईया अत्रि ऋषि की पत्नी थी। तो जो विकल्प नंबर आपका डी था, ये वाक्य आपका कैसा था? शुद्ध वाक्य का चयन करना था, तो ये वाक्य आपका शुद्ध था, यानी कि यहाँ पर विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर था। क्वेश्चन नंबर नौ का डी राइट आंसर था, बिल्कुल सही। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन नंबर दस में पूछा था कि शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत आने वाली भाषा नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर आपको बताना है आपने कौन सी वह भाषा में सही आंसर बताया था, बताइए। शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत न आने वाली भाषा पूछा है, तो देखिए गुजराती आती है, राजस्थानी, पश्चिम पश्चिमी हिंदी ये तो आती है, लेकिन सिंधी जो विकल्प नंबर बी है वह आपका बिल्कुल सही राइट आंसर था, विकल्प नंबर बी राइट आंसर था, बिल्कुल सही। बहुत ही आपका जो है टीजीटी का पेपर आज का ज़्यादा कठिन नहीं था आपका, तो पीजीटी का पेपर आज का अपना अच्छा पेपर आया था। और आपके लिए जो है लाइव क्लास के माध्यम से पूरी Answer key आपके लिए बताई जाएगी। और अभी आपकी self study classes app, self study classes YouTube channel पर अभी आपकी लाइव क्लास होगी, तो आप इंतजार करिए और पूरी Answer key एक सौ पच्चीस प्रश्न आपके लिए बताए जाएंगे और आप लाइव क्लास से अवश्य जुड़ें। कितने क्वेश्चन आपसे वहां पर सही बने हैं आप Answer key के माध्यम से आप जो है उसका मिलान कर लेंगे कि कितने क्वेश्चन आप सही करके आए हैं। तो अभी जुड़िए लाइव क्लास के माध्यम से सेल्फ स्टडी यूट्यूब चैनल पर, तो सभी लोग जुड़ना self study classes YouTube channel पर, और लाइव क्लास होगी जिसके माध्यम से आपको पूरी सही क्वेश्चन की जो है बताए जाएंगे कि इसका आंसर सही क्या था। तो इस प्रकार आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइव क्लास से अवश्य जुड़ें आप। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।